नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं abhisar sharma और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। तीन मुद्दे आज के कौन से हैं? Rahul Gandhi bharat jodo yatra पर जान से मारने की धमकी और एफआईआर भी दर्ज किया जा रहा है। मुद्दा नंबर दो, मोदी जी बोलते हैं मुझे रोज दो से तीन किलो गालियाँ मिलती हैं। क्या मोदी जी आलोचना और गाली के बीच का फर्क भूल गए? मुद्दा नंबर तीन आपके सामने होगा, G20 की अध्यक्षता भारत ने की, मगर इस पूरे आयोजन को प्रधानमंत्री Narendra Modi को प्रमोट करने का जरिया बना दिया गया और असली मुद्दे कहीं ना कहीं दब गए। मगर शुरुआत दोस्तों हम करना चाहेंगे किस तरह से Savarkar के मुद्दे पर आमने सामने हो गई है BJP और Rahul Gandhi. जैसे कि आप जानते हैं Rahul Gandhi जो है bharat jodo yatra पर हैं, महाराष्ट्र में हैं। भाजपा के एक नेता ने उन्हें सीधी धमकी दी है कि अगर Savarkar पर आपने आगे कुछ कहा तो इस bharat jodo yatra का मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। इंदौर में तो उन्हें जान से मारने की धमकी तक मिल गई है। शिवसेना का जो शिंदे ग्रुप है उनके एक नेता ने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दिया है एक ऐसे बयान पर जिसे तथ्यात्मक माना जाता है। मैंने हर बार कहा है कि जैसे जैसे Rahul Gandhi हिंदी पट्टी में प्रवेश करेंगे उन पर हमला जो है वो तेज हो जाएगा। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे भाषा के साथ।
यार एक बात बहुत साफ है कि Rahul Gandhi इस समय युद्ध पट्टी में प्रवेश कर रहे हैं, यानी उत्तर भारत में प्रवेश कर रहे हैं, और जिस तरह से उन्होंने अपना पूरा ग्राफ बढ़ाया है उससे तिलमिलाहट बहुत साफ है, डर बहुत साफ है। जिन मुद्दों को वो उठा रहे हैं वो भाजपा को पचाने बहुत मुश्किल हैं, लिहाजा हमले तेज हो रहे हैं और वो साफ-साफ कह रहे हैं हिम्मत है तो इस यात्रा को रोक लो, रोक सको तो रोक लो। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलते हैं हमला तेज है, चैलेंज तगड़ा है। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पे?
पंच ये है भाषा कि Rahul Gandhi एक बहुत ही खतरनाक खेल खेल रहे हैं। Rahul Gandhi आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी की कमजोर नब्ज पर हमला बोल रहे हैं, Savarkar पर हमला बोल रहे हैं और सबसे बड़ी बात, इस देश के जो औद्योगिक घराने उसके दो सबसे बड़े चेहरे मुकेश अंबानी और गौतम अडानी पर लगातार कंसिस्टेंटली हमला बोल रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि उन्हें इस मुद्दे को लेकर गंभीरता से विचार करना होगा। धमकियाँ भी मिल रही हैं, उन्हें अपनी सुरक्षा को बहुत गंभीरता से लेना होगा। उर्मिलेश जी, आप बताइए इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
जहाँ तक मैं समझता हूँ कि भारत के स्वाधीनता आंदोलन, ब्रिटिश हुकूमत और Savarkar के रिश्तों पर Rahul Gandhi ने जो कुछ कही बातें हैं, वो बातें तो बिल्कुल इंफॉर्मेशन के स्तर पर सही हैं, उसमें कोई दो राय नहीं, इतिहास इसकी गवाही देता है। लेकिन आइडियोलॉजिकल टैक्टिकली ये जो बात है वो Rahul Gandhi और Congress की पॉलिटिक्स के लिए कितनी फ़ायदेमंद होगी या नहीं होगी, ये उनकी पार्टी के नेताओं को टैक्टिकली तय करना होगा और टैकल करना होगा।
शुक्रिया उर्मिलेश जी। हम एक बात याद दिलाना चाहेंगे कि खुद Savarkar ने अपनी किताब में इस बात का जिक्र किया है और उसमें उन्होंने कहा है कि भाई जब अंग्रेजों का मुकाबला जापानीज सेना के साथ होगा तो हमारे युवकों को अंग्रेजों का साथ देने के लिए बड़ी तादाद में सेना में भर्ती करनी चाहिए। आधा दर्जन बाद अंग्रेजों से जो उन्होंने माफी मांगी है, ये एक हकीकत है। योर नोबल सर्वेंट, आपका वफादार नौकर भाषा, ये हकीकत है।
पेंशन मिली है।
मैं ये समझ नहीं पा रहा हूं कि इसको लेकर आपत्ति क्यों, क्यों उस भारतीय जनता पार्टी के नेता को इतनी ज्यादा चिढ़ मच गई कि आप जो है उस पर एफआईआर दर्ज कर रहे हैं उस मुद्दे को लेकर जो सिर्फ एक हकीकत है।
जी, और मुझे लगता है कि सिर्फ एफआईआर करके उन्होंने बहुत साफ कर दिया है कि ये लोग ऐसे हैं जिन पर अगर कोई बात हो, क्योंकि बात तो ऐसा नहीं है कि आसमान पूरा पत्र पढ़ा उन्होंने, उस पत्र पर जो पत्र है तमाम किताबों में है, हम तमाम किताबों में उस पत्र को देख सकते हैं।
हम्म
ऐसा कहीं नहीं है कि कोई मिथकीय कथा है, या आप Savarkar को मिथकीय कथा बना दीजिए कि वो बुलबुल पे बैठकर आए और सवारी करने लगे।
हम्म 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 ये मेरे ख्याल से यही चाहते हैं कि बुलबुल की सवारी करते थे।
इस तरह से इतिहास तो, तो दर, दरअसल इतिहास तो ऐसा नहीं चल सकता ना कि आप छोटा सा छेद था, बुलबुल आती थी, उस पर बैठते थे, फिर भारत आते थे। तो महोदय को बताना चाहिए कि इतिहास ऐसे नहीं चल सकते, आप अपनी मिथकी कथाएं चला सकते हैं। और Savarkar एक हिस्टोरिकल पर्सन है, कम से कम उनकी तो इज्जत कीजिए। आप ये कह सकते हैं कि ये उनसे गलती हुई, इसके बाद उन्होंने ये किया, अगर आप क्लेम करना चाहते हैं तो।
हम्म हम्म
लेकिन दरअसल असली मकसद दूसरा है अभिसार, वे धमकाना चाहते हैं, वे एक माहौल बनाना चाहते हैं कि अब असली लड़ाई होगी, अब दंगल होगा, तो बेसिकली दंगल के लिए तैयार हैं।
हम्म हम्म ठीक है, यहां बहुत एक अहम बात भाषा कह रही है, भाषा कह रही है यहां पर उर्मिलेश जी, धमकी। Rahul Gandhi कुछ ऐसे मुद्दे उठा रहे हैं जो बहुत ही संवेदनशील हैं। आरएसएस के मर्म पर हमला करना, उसके अलावा लगातार बिजनेस समूह के दो सबसे मजबूत चेहरों पर वो लगातार हमला बोल रहे हैं। वो कुछ ऐसे जगहों पर जा रहे हैं जिस पर अमूमन देश के राजनेता जो है नहीं जाते हैं, उस पर टिप्पणी तक नहीं करते हैं। Rahul Gandhi जब इन चीजों में घुस रहे हैं तो इनके परिणाम भी होंगे और क्या खतरनाक परिणाम भी हो सकते हैं।
देखिए, मैं समझता हूँ कि आ, जो बातें Rahul Gandhi कह रहे हैं उसमें ख़ास तौर पे जो उन्होंने Savarkar के बारे में कही हैं, वो Congress की जो आ, पहले से जो पोजीशन एक रही है दरअसल उससे भी काफ़ी अलग है।
हम्म
मैं क्यों ये बात कह रहा हूँ, कुछ साल पहले की बात है, बहुत बल्कि एक दशक से ज़्यादा हो गया, उन दिनों Savarkar का मसला अचानक उठ गया था, ये वाजपेयी सरकार की बात संभवतः उसी दौर की है।
हम्म
तो Congress पार्टी ने ऑफिशियली ये पोजीशन ली कि वो Savarkar के मुद्दे को नहीं उठाएगी, क्योंकि उसमें महाराष्ट्र के कांग्रेसियों ने केंद्र के जो कांग्रेसी थे उनके खिलाफ एक तरह से बगावत कर दी और कहा कि अगर आप Savarkar का मामला उठाएंगे तो हम लोगों को काफ़ी परेशानी होगी।
हम्म। हम्म।
महाराष्ट्र में ये मुद्दा था। तो उसमें रा-, आज Rahul Gandhi अगर कह रहे हैं कि Savarkar माफ़ी वीर हैं, अगर वो ये कह रहे हैं कि वो माफ़ी उन्होंने मांगी थी, जो हकीकत है, जो असलियत है, तो मैं समझता हूं कि Congress में भी एक नई लाइन है और ये वास्तविक लाइन है, सही लाइन है, हिस्टोरिकली करेक्ट है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए मैंने कहा पहले भी आपके सवाल के जवाब में कि महाराष्ट्र में Congress पार्टी के लोगों को कैसे टैकल करना है इस इशू को, ये वो जाने, और अगर वो नहीं टैकल करते तो यकीनन BJP शिवसेना इसको अप्रोप्रिएट कर लेंगे और इनके
नहीं नहीं,
नहीं, नहीं, लेकिन
खिलाफ जाएगा।
उर्मिलेश जी, एक और मसला है, एक और मसला है।
जी, जी, जी।
देखिए, सिर्फ उनके लिए चुनौती ये नहीं है कि वो स्थानीय महाराष्ट्र Congress से कैसे डील करेंगे। उद्धव जो कि उनके साथी हैं, जिनके बेटे उनके साथ bharat jodo yatra में शामिल हुए, वो भी असहज दिखाई दे रहे हैं।
यस,
तो ये दोहरी चुनौती है। महाराष्ट्र Congress तो है ही, मगर उससे बड़ी चुनौती है उनके जो साथी हैं इस गठजोड़ में वो।
यही मैं कह रहा हूं, यही एक सेकेंड, यही मैं कह रहा हूं कि Congress पार्टी की जो लीडरशिप है, यानी सेंटर की प्लस महाराष्ट्र की, उसे टैकल करना होगा शिवसेना के साथ, जो उनका एलाई है अघाड़ी में, कि भाई हम जो मुद्दा उठा रहे हैं वो हिस्ट्री का एक फैक्ट है, आपको
और, और ये भी देखिए ना कि जी
हम्म,
कोई संदेह हो तो वो देख लीजिए। देखिए, एक बात बताकर अपनी बात खत्म करता हूं कि Savarkar को वाजपेयी सरकार ने भारत रत्न की उपाधि देने का फैसला कर लिया था और के आर नारायणन उन दिनों राष्ट्रपति थे।
हम्म, हम्म,
वो स्टोरी हमने ब्रेक की थी हिंदुस्तान में, उन दिनों मैं काम करता था, और कैसे के आर नारायणन ने वाजपेयी जी के प्रपोजल को एक लंच बुला, एक, एक लंच पर उनको बुलाकर अपने साथ प्रधानमंत्री जी को, और कैसे उस फाइल को बंद करा दिया था और कहा था कि ऐसा करना देश के इतिहास के साथ बिल्कुल, आ, डिस्टॉर्शन होगा, प्लीज़ वाजपेयी जी आप ऐसा मत कीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
और वाजपेयी जी ने उनकी बात मान ली थी। उस फाइल को फिर से खोलने की
हम्म,
देखिए,
कोशिश है, क्योंकि उनका महिमा मंडन चाहती है BJP आज की, जो काफी मजबूत BJP है, कि उनको आगे बढ़ाया जाए Savarkar को।
हम्म। मैं, मैं एक, मैं एक चीज बोल, एक भाषा, एक, मैं एक चीज बोलना चाहता हूं, ये हकीकत है, क्योंकि देखिए जब आप अंग्रेजों की फौज में शामिल होने की वकालत करते हैं युवकों के लिए, तो आप कहीं ना कहीं सुभाष चंद्र बोस की आईएनए के खिलाफ युवकों को लामबंद कर रहे हैं। यह हकीकत है, इससे आप नजरअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि Savarkar के अपने शब्दों में इस बात का जिक्र है। मेरे ख्याल से दिक्कत क्या है भारतीय जनता पार्टी के साथ कि आपके पास ये तमाम आदर्श हैं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, Savarkar, और इन सबके इतिहास में ऐसी चीजें छुपी हुई है। मसलन हिंदू महासभा या, अ, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने एक नहीं दो दो जगहों पर जिन्ना के साथ, उनकी मुस्लिम लीग के साथ सरकार बनाई थी। अब आप इससे कैसे मुंह मोड़े?
भाई, हाँ,
सोचिए, सोचिए, अ, भाषा, अगर उस वक्त महात्मा गांधी ने, नेहरू ने, इनको देश का गद्दार बोल देता है, जिस तरह से आसानी से ये शब्दों का इस्तेमाल बाकियों के लिए करते, तो अब तक ये मुंह छुपा रहे होते।
जी जी जी। हाँ, और देखिए कि जो दो राष्ट्र सिद्धांत है, दो राष्ट्र सिद्धांत को लेकर कोई भ्रम की बात नहीं है।
हम्म।
जितने नाम आपने गिना है तो उसमें तो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में है कि कौन-कौन जिन्ना के साथ थे दो राष्ट्र सिद्धांत में। लेकिन मेरी बात यहां पर मैं कहना चाहूंगी कि बहुत अहम है कि महाराष्ट्र चुना Rahul Gandhi ने इस मुद्दे को उठाने के लिए, यानी वो पॉलिटिक्स दूसरे ढंग से खेल रहे हैं और उसके साथ-साथ आरएसएस को लेकर जिस तरह से Rahul Gandhi हमलावर हैं, मेरे ख्याल से Congress के पूरे इतिहास में कोई बड़ा नेता आरएसएस पर सीधे-सीधे हमला बोलने वाला, आप देखिए क्योंकि जी सारे लोग
हम्म। हम्म। क्योंकि क्योंकि भाषा हमने राजीव गांधी को देखा, इंदिरा को देखा, वो एक्सपेरिमेंट करते रहे हैं कट्टर हिंदुत्व के साथ।
डीलिंग करते रहे, हाँ नहीं डील करते रहे, लेकिन लेकिन आज की तारीख में जब हम बात कर रहे हैं 2022 में भारतीय राजनीति में जब तक आप आरएसएस हो या Savarkar हो, इनके इर्द गिर्द जो पॉलिटिक्स है उसको आप जब तक बेनकाब नहीं करेंगे तब तक आपके लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा।
Rahul Gandhi ने एक लक्ष्मण रेखा खींच दी है। हम्म।
और शायद यही आग से खेलने का काम Rahul Gandhi ने महाराष्ट्र की धरती में किया। और आप ये देखिए, ये बहुत अहम सिग्नल है और शायद इसीलिए एफआरआई।
मैं बहुत एक त्वरित रिएक्शन दोनों से लेना चाहूंगा, त्वरित रिएक्शन। एक शब्द का इस्तेमाल यहां भाषा ने किया, आग से खेलना, ठीक है। मेरे ख्याल से वो आग से खेलने का जो जो एक आप एक्सप्रेशन इस्तेमाल करते हैं, वो जो मैंने अपने पंच में कही वो बात उसमें कवर हो जाती है। Rahul Gandhi कुछ ऐसी लक्ष्मण रेखाओं को पार कर रहे हैं जो राजीव गांधी ने नहीं की, इंदिरा गांधी ने हिमाकत नहीं की, क्योंकि वो लोग खुद आ, कट्टर हिंदुत्व के साथ फ्लर्ट करते रहे। अगर मैं शब्दावली का इस्तेमाल करूं, इसके परिणाम क्या हो सकते हैं? क्या उसकी आशंका है आपके जहन में? किस तरह के परिणाम?
देखिए, इसके लिए ज़रूरी है कि Rahul Gandhi अपनी पार्टी को ऑर्गेनाइज कराएं, अपने पार्टी का सांगठनिक आधार बढ़ाएं, क्योंकि जो मीडिया इस देश का है, मेन स्ट्रीम मीडिया, वो BJP के और सरकार के अस्त्र के रूप में काम कर रहा है, उसके उसके बड़े हथियार के तौर पे काम कर रहा है।
हम्म हम्म। ठीक है,
तो आप जब तक इसको काउंटर नहीं करेंगे, जब तक आप नई फोर्सेज को Congress से नहीं जोड़ेंगे या यूनाइटेड फ्रंट को इस तरह का नहीं बनता जो BJP की कम्युनलिज्म को और डिस्टॉर्शन ऑफ हिस्ट्री को, प्रोजेक्ट को उसको नहीं काउंटर करता, तो फिर आप मुश्किल में
ठीक है। भाषा, क्या
जी जी जी
पड़ जाएंगे।
जो ये मुद्दे उठा रहे हैं Rahul Gandhi, राजनीतिक तौर पर अंग्रेजी में एक एक्सप्रेशन होता है, लूजिंग कॉज माना जाएगा, या Rahul Gandhi एक सोच के साथ ये कर रहे हैं?
देखिए, मुझे तो बहुत साफ लग रहा है कि एक सोची समझी रणनीति के तहत Rahul Gandhi आगे बढ़ रहे हैं और शायद इस तारीख में अगर इस हिंसा, जो हिंदुत्व का हिंसा वाला रूप है, उसको एक्सपोज ना किया जाए तो Congress के लिए अपनी नई जमीन, नई परिभाषा गढ़ना तकरीबन असंभव है।
ठीक है जी,
और जो दिखाई दे रहा है कि bharat jodo yatra में जिस तरह से लोग शामिल हो रहे हैं, नया नया ब्लड जो कहते हैं कि नया खून आ रहा है, नए लोग आ रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि एक विकल्प जिसकी हम लगातार बात कर रहे हैं कि वैचारिक विकल्प आप कैसे तलाशेंगे, शायद उसकी तैयारी यहां पर है।
ठीक है, ठीक है,
और आग से खेलना, इसलिए मैंने कहा क्योंकि हम देख रहे हैं कि किस तरह से बम से उड़ाने की धमकी मिली इंदौर में, और लगातार ये बातें हो रही है कि हम इसको हिंदी बेल्ट में नहीं आने देंगे, यात्रा को रोका जाएगा।
हम्म। हम्म। चलिए अगला मुद्दा जिसकी हम चर्चा करेंगे वो है प्रधानमंत्री Narendra Modi का वो बयान जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे रोज दो से तीन किलो गालियाँ मिलती हैं और उससे मैं अपनी ऊर्जा बनाकर उसके साथ आगे बढ़ता हूँ। यानी कि एक बार फिर खुद के लिए सहानुभूति पैदा करने की बात। और देश ने यहाँ वो विडंबना नहीं देखी कि ये वो शख्स है जो, यानी कि प्रधानमंत्री Narendra Modi अपने बारे में छप्पन इंच का सीना, उनका पालतू मीडिया भी अलग अलग संज्ञाएँ उनके लिए गढ़ते रहता है। तो ये ये एक हकीकत है, ये विरोधाभास है, मगर वो भी बहस को जन्म देता है। क्या इस मुद्दे का पंच? शुरुआत इस बार उर्मिलेश जी आपसे।
देखिए, मैं समझता हूँ कि मोदी जी एक ऐसे राजनेता हैं, ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो कुछ भी कह सकते हैं। अब ये प्रधानमंत्री को इस तरह की बात नहीं बोलनी चाहिए जिस भाषा में जिस तरह की बात उन्होंने कही है। लेकिन मोदी जी हैं, वो कुछ भी कहें। और मोदी जी को ये भूल गया है कि लोग जो उनकी रचनात्मक आलोचना भी करते हैं तो जेल चले जाते हैं। अगर उनकी आलोचना सिर्फ कर देता संयत भाषा में, वो भी जेल चला जाता है, तो गाली की बात क्या है।
मेरा पंच क्या है मैं आपको बतलाना चाहूँगा। प्रधानमंत्री Narendra Modi आप कह रहे हैं मेरी दो से तीन किलो गालियों गालियाँ दी जाती हैं आपको, इसमें कोई हकीकत नहीं है। हकीकत यह है मोदी जी कि आप दो से तीन किलो गालियों का सामना नहीं कर रहे हैं। हकीकत यह है कि आप एक ग्राम आलोचना बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। भाषा, आप बताइए इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि मोदी जी हर चुनाव या अपने प्रति मोह पैदा करने के लिए खुद को पीड़ित, सताया हुआ साबित करने की कोशिश करते हैं और उसी क्रम में उन्होंने कहा है, मैं मोदी जी से कहना चाहूंगी, मोदी जी आपको कौन गाली दे रहा है? आपने जो संस्कृति राजनीति में पैदा की है वह गालीबाजों की संस्कृति है। तमाम आपके नेता खुलेआम विपक्ष के नेताओं को भद्दी भद्दी अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते रहे हैं, गाली का कल्चर शुरू करते रहे हैं। बात वहां होनी चाहिए और अब कम से कम खुद को पीड़ित बनाना दिखाना बंद करिए।
तो चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आ, मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसका जो भाव है ना वो पूरी तरह से रुदाली का है। अगर दो मिनट के लिए मैं मान भी लूं, प्रधानमंत्री जो आपके साथ होता है वो गाली गलौज है, तो मुझे लगता है कि आप गाली गलौज और आलोचना के फर्क को भूल गए हैं। और हकीकत यह है कि आपने उसका इलाज भी तो ढूंढ लिया है ना। आपके जितने भी आलोचक हैं या तो दो तीन साल से जेल में हैं, जो पत्रकार आपसे सवाल पूछते हैं उनकी संस्थाओं पर ईडी की रेड्स, इनकम टैक्स की रेड्स, पत्रकारों की ट्रोलिंग कराना, अब कौन भूल सकता है? गौरी लंकेश की हत्या के बाद आपका पूरा प्रचार तंत्र उस पर जश्न मना रहा था। तो ऐसे में जब प्रधानमंत्री भाषा इस तरह की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री जरा भाजपा के गिरेबान में तो झांक लें।
जी, और सबसे अहम बात है अभिसार, अगर हम क्रोनोलॉजी देखें कि मोदी जी को अपने ऊपर पीड़ा कब आती है, वह तब आती है जब उनको लगता है कि लोग थोड़ा उनसे दूर हट रहे हैं, कुछ पीड़ित बना के दिखाना है। और साथ ही साथ एक कार्रवाई आप बताइए कि जो लोग उनके अंडर काम करते हैं, जिसमें स्मृति ईरानी बहुत बड़ा नाम है, वह जब Congress के नेताओं पर गाली गलौज के अंदाज में बात करती हैं, धमकाती हैं, झूठे तथ्य रखती हैं, तब कहीं से कोई कार्रवाई होती है?
हम्म। हाँ।
उस समय बात थी कि जिन लोगों ने गोडसे को बार, बारे में बात की है उनसे वो बात नहीं करेंगे, बहुत दुखी थे, संसद में कहा था, उसके हृदय से माफ नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हृदय से माफ नहीं कर पाऊंगा।
और उसके बाद आज तलक वह सांसद उसी तरह से हिंसा की बात करती हैं और मोदी जी बाहर जाकर G20 में गांधी जी का नाम लेते हैं।
हम्म।
तो मोदी जी, यह गाली गलौज आपकी संस्कृति है और आप पर तो गाली देने का साहस क्या, आलोचना करने का साहस मीडिया के तमाम और लोग कर ही नहीं पा रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। उर्मिलेश जी, मुझे लगता है देखिए गाली आलोचना से तो एक अलग बात है, सबसे जो शॉकिंग बात है कि गलत बयानी, गलत तथ्य पेश करना, और इसकी नुमाइंदगी खुद प्रधानमंत्री ने बार-बार की है। और गाली गलौज की बात करनी है तो ये ना भूलें कि गृह मंत्री Amit Shah ने तो विपक्ष के नेताओं की तुलना आतंकवाद से की है, मगर जैसे मैंने पहले पहला पहलू जो है मेरा, गलत बयानी करना, और इसकी नुमाइंदगी खुद प्रधानमंत्री ने कई मोर्चों पर की है, ये वो कैसे भूल जाते हैं? इतिहास में ऐसे प्रधानमंत्री हमने नहीं देखे जो खुलेआम मंचों पर इस तरह की गलत बयानी करते हैं।
देखिए, देश के गद्दारों को और इसके आगे जो नारा है जानते हैं आप, इस तरह की नारेबाजी करने वाले लोग मंत्री बनते हैं इस देश की कैबिनेट में।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये कोई ये कोई साधारण बात नहीं है, असाधारण बात है।
हम्म।
लेकिन मीडिया ने इसको आ...
और उनकी उन्हीं उनके नारों से उर्मिलेश जी लोग इंस्पायर होके गोली चला देते हैं अगले दिन।
दो दो जगह, दो दो जगह गोली चलाई।
यस यस और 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 ऐसे ऐसी स्थिति में देखिए ये होगा क्योंकि अपने देश के मीडिया में उसकी आलोचना नहीं की गई, अपने देश का मेन स्ट्रीम मीडिया बिल्कुल खामोश रहा, उस उस पर उस पर डिबेट नहीं कराता रहा।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा आप देखिए, मोदी जी हों, चाहे Amit Shah जी हों, चाहे दूसरे और लोग हों, जितने स्वनाम धन्य लोग हैं इस पार्टी के और इस सरकार के, उनके इस तरह के, जैसे आप शशि थरूर की धर्मपत्नी जो अब नहीं है दुनिया में, उनके बारे में क्या कहा गया, सोनिया गांधी के बारे में कहा क्या कहा गया, तमाम विपक्षी नेताओं के बारे में क्या कहा गया,
हम्म। हम्म। हाँ। अरे सबसे शॉकिंग संसद के अंदर मैं नहीं भूला हूं रेणुका चौधरी जिस तरह से उन्हें तो हंसा था
या यस यस
जी।
कि आपकी इस हंसी को देखकर रामायण याद आ गया।
रमा, उन्होंने एक उन्होंने एक कैरेक्टर का जी जी।
हम जानते हैं कि रामायण के आप किस पात्र से उनकी तुलना कर रहे थे।
तो मेरा ये कहना है कि चूंकि इस तरह की जो बातें हैं उसको लेकर भारत के मीडिया में कोई रिएक्शन नहीं होता है। विपक्ष पर हमले केवल होते हैं, सरकार के लोगों पर कोई चर्चा नहीं होती है। तो एक माहौल ऐसा बना दिया गया है देश में। देखिए, आप मीडिया के साइलेंस को असाधारण साधारण मत समझिए, इसकी वजह से लोगों में वाकई ये बात बन गई है कि मोदी जी भले बड़े आदमी हैं, सरकार
हम्म। हाँ, सब पीछे पड़े हुए हैं उनके
सब लोग
सब पीछे पड़े हैं,
बेचारे।
पीछे पड़े हुए हैं।
सब पीछे पड़े हैं और मोदी जी जो कह रहे हैं वही सच है। तो ये जो अगर माहौल बन जाता है मीडिया के जरिए तो आप समाज को एक तरफा बना देते हैं और और और, और उसके पास कोई दूसरा डिस्कोर्स नहीं पहुंचता, दूसरी कोई बात नहीं पहुंचती जो सच सच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं मुझे लगता है इसका वो फायदा उठा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, ये ना भूलें। देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी का एक प्रचार तंत्र है, मगर अगर आप सभी पॉलिटिकल पार्टीज के प्रचार तंत्र पर गौर करें, BJP, Samajwadi party, Congress, Aam Aadmi party, सबसे ज्यादा अश्लील, सबसे ज्यादा घटिया, सबसे ज्यादा गंदी भाषा अगर किसी की है तो BJP IT cell की है। उनका जो वो मुखिया है Amit Malviya, जिसने हाल ही में वायर के खिलाफ शिकायत दर्ज की, जिन पर एफआईआर हुआ, ये तमाम चीजें, हम ये ना भूलें वो खुद कितनी बार झूठ बोलते हुए पकड़ा गया है। मतलब प्रधानमंत्री कम से कम अपने IT cell पर तो निगाह डाल लें।
भाई झूठे झूठे फेक न्यूज, फेक वीडियोस आप ट्वीट करके तमाम तरह से तनाव पैदा करते रहे समाज में, और आपने एक बार भी माफी नहीं मांगी है।
हम्म,
अभिसार, मुझे लगता है कि ये दरअसल एक संस्कृति दूसरी ढंग की है कि जो सबसे ज्यादा गुनाह करता है वह खुद ही अपने को पीड़ित बना रहा है। मुझे कम से कम कई बार मोदी जी को सुन के ऐसा लगता है कि 2014 से नहीं, उनको लगता है कि बस 2022 में वो प्रधानमंत्री बने हैं, और जो बाकी तमाम लोग आलोचना करते रहे हैं, जायज सवाल उठाते रहे हैं, लोकतंत्र को जिंदा करने का काम करते रहे हैं, उनको आपने देशद्रोही तक करार दे दिया।
हम्म, हम्म,
हमें नहीं भूलना चाहिए कि जब गुजरात में मोरबी पुल टूटता है, सवाल उठाने वालों को कैसे आप सेबोटेज करते हैं, आप अर्बन नक्सल करते हैं, और किसी ने कहीं माफी नहीं मांगी, किसी ने अपने ट्वीट तक डिलीट नहीं किए अभिसार, जब ये सब पता चला
हम्म। भाषा वो तो बहुत दूर की बात है। भाषा, भाषा सवाल उठाने वाले तो बहुत दूर की बात है, आपने मृतकों पर, इनके पालतू पत्रकारों ने मृतकों तक को गाली दी है।
यस।
जी कि वो लोग क्या तो मैं कह रही हूँ कि ये जो पूरा कल्चर है ये दरअसल मृतकों को गाली देना था, और ये जो पूरी संस्कृति है जहां पर आप सब कुछ करने के बाद, आप बिल्किस के गुनाहगारों को रिहा करने के बाद भी तमाम और मुद्दों पर बताते हैं कि आप महिलाओं के बड़े पैरोकार हैं, आपके ऊपर हमला हो रहा है।
हम्म,
प्रधानमंत्री जी आप भूलिए मत, देश आपके पास है ना, कमान आपके पास है, आलोचना भी आप ही की होगी क्योंकि आप ही सरकार और देश चला रहे हैं।
हम्म, ठीक है, हाँ,
और देखिए इसमें होता क्या है कि जो देश के वास्तविक मुद्दे हैं, बड़े मुद्दे हैं जनता के, चाहे वो बेरोजगारी हो, चाहे वो गरीबी हो, चाहे वो महंगाई हो, हाँ, जो देश का ग्राफ लगातार नीचे गिर रहा है, हेल्थ केयर नहीं है, हाँ, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में आपकी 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 जो श्रेणी है वो लगातार गिर रही है।
हम्म, हम्म, वो तो अंतर्राष्ट्रीय साजिश है साहब।
जी हाँ, जी हाँ। तो ये मसले डाइल्यूट हो जाते हैं, इनको कोई इसकी चर्चा नहीं करता और मोदी जी की सरकार की जितनी भी विफलताएं हैं वो छुप जाती हैं और यही मुद्दे जो है बहस में आ जाते हैं।
हाँ, नहीं, और पता है क्या है, सबसे ज्यादा शॉकिंग ये है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि हम जिस मंच पर बैठे हैं यानी कि NewsClick, NewsClick ने भी किन विषमताओं, किन चुनौतियों का सामना किया, न सिर्फ एजेंसीज के जरिए बल्कि प्रचार तंत्र के जरिए। तो एक तरफ तो एक ये पहलू भी है कि जो भी पत्रकार सवाल उठाएगा, एजेंसीज हैं, प्रचार तंत्र है।
उसके खिलाफ
और मैं चूंकि खुद भुक्तभोगी हूं, मैं नहीं भूला हूं कि पुलवामा के दौरान किस तरह से 60 घंटे तक मेरा फोन बजता रहा। मेरे नंबर को सार्वजनिक कर दिया गया था पूरे देश में। इन्होंने अपने तमाम व्हाट्सएप ग्रुप्स में लोग कॉल करके गालियां दे रहे थे, ये कह कि तू देश का गद्दार है। कुछ लोग मेरे नाम को भी नहीं जानते थे। तो इस तरह से जब आप पत्रकारों पर निशाना साधते हैं, इनकम टैक्स केसेस, ईडी और गाली गलौज, क्योंकि इन तीनों का सामना मैंने किया है निजी तौर पर, तो जाहिर सी बात है आप सवाल उठाएंगे कहां?
और आपके पास तमाम मंच नहीं रहेंगे। और उसके बाद जो भक्त गणों की टीम है, क्योंकि जिसको आप हम पहले डिस्कस किया कि अडानी और अंबानी और उनका जो मीडिया पर कब्जा है, भाई मीडिया पे कब्जा भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि जो कॉरपोरेट घरानों का कब्जा है, जिसकी वजह से एक ही ढंग की तुरही सुनाई देती है।
हम्म,
जैसे ही मोदी जी कहते हैं कि उन पे गाली पड़ रही है, आप देखिए तमाम मीडिया घराने एक स्वर में एक ही ढंग की खबर चलाते हैं। और यह जो प्रचार तंत्र है, यह IT cell के साथ मिलकर पूरी देश में लोगों को बताता है कि सबसे पीड़ित व्यक्ति कोई है तो देश का सबसे ताकतवर, कोट अनकोट छप्पन इंच की छाती वाला प्रधानमंत्री है।
जी जी, वो व्यक्ति जो आलोचना करने वालों को मसल देना जानता है, और मैं आपको बाकायदा बता रहा हूं इन तमाम मुद्दों पर किस तरह से वो लोग इस चीजें करते रहे हैं। बहरहाल अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे मुद्दे का। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत G20 जो आयोजन हुआ उसकी उसने अध्यक्षता की, मगर कई तस्वीरें सामने उभर कर आई। सबसे पहले मीडिया ने इस पूरे मौके को, इस कूटनीतिक मौके को प्रधानमंत्री Narendra Modi की छवि को प्रमोट करने का जरिया बना दिया। हमने एक और वीडियो भी देखा कि प्रधानमंत्री अपने मेज पर बैठे हुए हैं, पीछे से चीन के राष्ट्रपति आते हैं, प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी सीट से उठते हैं और जाकर उनसे हाथ मिलाते हैं। और ये वो प्रधानमंत्री हैं जो एक जमाने में चीन को लाल आंख दिखाने की बात करते थे। क्या है इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश जी आपसे शुरुआत करेंगे।
ये अभी मैं देख रहा था जो देश के बड़े कैबिनेट मंत्री हैं और बड़े ताकतवर लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कि भाई G20 की इस बैठक के बाद और जब उसको अध्यक्षता का जिम्मेदारी जब मिल गई है आगे के लिए, तो इससे भारत जो है वो महाशक्ति बन गया है, महाशक्ति बनता जा रहा है और मोदी जी ने वाकई भारत को एक सुपर पावर बना दिया। तो भाई उस हिसाब से अगर देखा जाए तो इंडोनेशिया जो सदारत कर रहा था या अध्यक्षता उसके हाथ में थी अभी, तो वो तो महाशक्ति पहले ही बना हुआ है। तो इंडोनेशिया, उसके बाद भारत, कितनी महाशक्ति बन जाएंगे, जो अध्यक्षता करेगा वो महाशक्ति बन जाएगा। तो महाशक्ति की इतनी साधारण और इतनी ये विचित्र परिभाषा है कि महाशक्ति जो सचमुच है वो भी हंसेगा कि क्या ये कहा जा रहा है पूरी दुनिया में।
मुद्दे पर मेरा पंच ये है दोस्तों, हकीकत यह है कि G20 एक कूटनीतिक आयोजन, मगर इस पूरे आयोजन को एक इंस्टाग्राम रील में तब्दील कर दिया गया है। जी हाँ, एक और वीडियो आया था, उस वीडियो को लेकर खास तौर से जिस तरह से प्रधानमंत्री चीन के राष्ट्रपति से मिलते हैं उसकी समीक्षा होनी चाहिए थी, मगर बहुत दूर की बात, उल्टा मीडिया ने इस पूरे आयोजन को ही पलट दिया। खैर, भाषा आप बताएं क्या है इस मुद्दे का पंच?
ये मुझे लगता है कि मोदी जी की एक खासियत है कि चाहे देसी आयोजन हो या विदेशी आयोजन हो, वो हर आयोजन को एक पीआर इवेंट में तब्दील करते हैं और G20 को भी बखूबी उसी तरह से उन्होंने जो अपने भक्तगणों के लिए कोट अनकोट विश्व गुरु वाली छवि है, जिसको मीडिया ने बहुत प्रचारित किया, उसी तरह से तब्दील किया। एक जगह भी आप बताइए कि कहीं कोई खबर आई हो कि G20 दरअसल किन मुद्दों पर था, उन पर प्रधानमंत्री जी का क्या कहना था, बाइडन के साथ क्या डिस्कस हुआ, और सबसे अहम बात, चीन को लेके जो सीमा विवाद चल रहा है, क्या उस पर दो शब्द भी मोदी जी शी जिनपिंग से कह पाए? नहीं, हाथ मिलाया, ये खबर है।
मैं आपके सामने दो तीन तथ्य रखना चाहता हूं। आ, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि रूस ने जिस तरह से पोलैंड पर मिसाइल दाग दी थी, उसको लेकर 11 देशों की बैठक होती है, मगर उस बैठक में भारत शामिल नहीं होता है, क्योंकि अगर भारत विश्वगुरु बन गया है तो भारत को तो वहां शामिल होना चाहिए। क्योंकि देखिए चुनावों के दौरान क्या होता है, जेपी नड्डा साहब गलत बयानी करते हैं जनता के सामने कि भारत ने छह दिन के लिए जो है रुकवा दिया था युद्ध, यानी कि जो देश छह दिन के लिए रुकवा सकता था वो तो हमेशा के लिए रुकवा सकता था। उनके इस बयान को पहले ही विदेश मंत्रालय खारिज कर चुका था। यानी कि आपने कूटनीति को भी मजाक बनाकर रख दिया है एक तरह से उर्मिलेश जी।
देखिए, पहली बात तो ये कि जो यूक्रेन पर सॉरी जो पोलैंड पर मिसाइल वाला जो मामला है वो ये लगभग क्लियर हो चुका है कि रूस ने मिसाइल नहीं दागा।
हम्म।
वो दरअसल यूक्रेन के यहाँ से मिसाइलें गिरी थीं जो पोलैंड में, ये तो बाइडेन ने भी मान लिया। बाइडेन ने पहल ये कहा कि भाई रूस का इसमें रोल नहीं है। दूसरी बात यह है कि ये जो आ, आ, भारत की तरफ से जो बात कही गई थी कि भाई युद्ध का ये दौर नहीं है, मैं निजी तौर पे मानता हूँ कि बात सही है, चाहे वो मोदी जी कहें, चाहे हम कहें, चाहे आप कहें, ये बिल्कुल सही है। लेकिन हम तो दूसरी चिंता हमारी है अपने देश के अंदर की, कि आखिर इतनी अच्छी बात एक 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 मोर्चे पर कही जा रही है और दूसरे मोर्चे पर अपने देश के बीच में इतनी नफरत, समाजों के बीच में इतनी इतना टकराव, ऐसा लगता है कि हम छोटे छोटे युद्धों में फंसे हुए हैं, छोटी छोटी लड़ाइयों में फंसे हुए हैं। अपने देश को खुशहाल बनाना, समृद्ध बनाना, एजुकेशन को देखना बेहतर, हेल्थ केयर को देखना बेहतर, किसानी को देखना बेहतर, इसकी कोई चिंता नहीं है। केवल आप ऐसे मुद्दे को उठाते रहें जिससे लोग डिवाइड हों, जिससे राज चलता रहे।
हम्म।
डिवाइड एंड रूल की पूरी पॉलिसी चल रही है। तो मेरा ये कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो कुछ आप कहते हैं और जो देश के स्तर पर हो रहा है उसके बीच में एक इतना ह्यूज गैप है कि मुझे लगता है कि शब्द और कर्म दोनों में फर्क है।
सब कुछ जो है, सब कुछ जो है राजनीति तक सिमट गया।
अभी सर इसमें जी।
मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूं। आप जानते हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जो तोहफे दिए हैं G20 देशों को, वो सभी तोहफों की जो पृष्ठभूमि है वो या तो हिमाचल की है या गुजरात की।
हिमाचल।
यानी कि ये चुनाव, यानी कि ये जो सरकार है चुनावों के आगे नहीं सीख सकती।
गुजरात के।
मगर भाषा में किसी और मुद- हम्म,
और देखिए, नहीं, इससे पहले मैं जो उर्मिलेश जी कह रहे हैं वो बताना चाहती हूँ कि अब आप देखिए इससे ज्यादा कूटनीतिक विफलता क्या होगी कि आप एक राज्य का चुनाव जीतने के लिए सिर्फ नड्डा जी ही नहीं, Amit Shah जी भी कहते हैं कि भारत के इतिहास में कभी नहीं हुआ कि किसी प्रधानमंत्री ने युद्ध रुकवा दिया और अपने स्टूडेंट्स को वापस लेके आया।
हम्म, हम्म, हम्म,
ये जो फैक्चुअली गलत चीजें हैं उसको बार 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 इतनी बार बोला जाता है कि जनता को लगता है वाकई ऐसा ही हुआ, क्योंकि कोई मीडिया नहीं दिखाता कि जो विद्यार्थी आए भी उनका हुआ क्या, वापस आपने वहीं भेजा।
हम्म, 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 हम्म,
यहाँ पढ़ने तक की मोदी जी आप या अगर कोई भक्तगण देख रहे हो और आप तक खबर पहुंचे, सोचिए जरा कि यूक्रेन से जितने भारतीय बच्चे आए उनको कुछ भविष्य नहीं हुआ, सारे का भविष्य चौपट हुआ, वापस आपने उनको वहीं भेजा। तो ये जो चुनावी मुद्दा हो जाता है अभी सर, जैसे आप कह रहे हैं कि गिफ्ट तक, और गिफ्ट पब्लिक डोमेन में अखबार छाप रहे हैं उसको, मीडिया छाप रहा है, टीवी चैनल दिखा रहे हैं कि भाई हमें हिमाचल की कितनी संस्कृति से प्रेम है, गुजरात की संस्कृति से कितना प्रेम है कि हम G20 में उसको बेचने गए हैं।
हम्म, हाँ, बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल। और एक और पहलू, तो वीडियो याद होगा आपको कि शी जिनपिंग जो हैं वो आते हैं, प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी कुर्सी से उठते हैं, उनसे जाके मिलते हैं। सरकारी न्यूज एजेंसी एएनआई ने इसे पलट दिया। उन्होंने ये दिखलाया कि प्रधानमंत्री Narendra Modi मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं, उंगली दिखा दिखाकर शी जिनपिंग को कह रहे हैं कुछ। अब क्या कह रहे हैं कोई बात सामने उभर कर नहीं आई। अब पृष्ठभूमि क्या है? गालवान में संघर्ष में हमारे 20 जवान शहीद हो जाते हैं। कल्पना कीजिए अगर ऐसे ही पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने किया होता, भाजपा ने कितना बवाल किया होता। और यहां की जो पालतू मीडिया है, मैंने एक एबीपी न्यूज की पत्रकार को देखा, मोहतरमा, वही पत्रकार जो टॉनिक कह रहे थे, मोदी जी आप कौन सा टॉनिक पीते हैं, वो ये कह रही थी कि साहब भारत बोलेगा चीन सुनेगा।
सुनेगा।
अरे बोलेगा क्या भाई, क्या बोला भारत ने, क्या बोला? मीडिया कम से कम ये तो बताए कि भारत ने उस वीडियो में बोला क्या।
देखिए, ये, ये मैं इसीलिए बार बार कहता हूँ कि टेलीविज़न के ज़रिए सरकार जो है वो अपना पूरा एजेंडा इस समाज के लिए, इस देश के लिए लागू कर रही है।
हम्म
उसके पास नीतिगत कोई लागू करने का कोई फोरम नहीं, कोई उसके पास नीति आयोग जरूर है लेकिन नीतियां नहीं है।
हम्म
उसके पास ऐसा लगता है कि इतनी बड़ी मशीनरी है लेकिन एग्जीक्यूशन कहाँ है, एग्जीक्यूशन किस चीज़ का एग्जीक्यूशन हो रहा है?
हम्म
तो सिर्फ और सिर्फ लोगों के सामने प्रोपेगेंडा फैला, प्रोपेगेंडा के जरिए लोगों का समर्थन पाना एकमात्र मकसद सरकार का यही रह गया है।
बिल्कुल। भाषा, एक और तस्वीर जो बहुत वायरल हो रही है कि भाई जो बाइडेन जो है वो इस तरह से सलामी दे रहे हैं, जो उनका अंदाजे बयां है वो जिससे मिलते हैं उसी तरह से मिलते हैं, और मोदी जी बैठ के हाथ हिला रहे हैं। अब Amit Malviya ने उसे ट्वीट किया, बिल्कुल उसी अंदाजे बयां में मुकेश अंबानी के दो न्यूज चैनल और एक और मोहतरमा उसे ट्वीट करती हैं कि कुछ हस्ती है भारत की, वाह सलामी दी जा रही है मोदी जी को, मोदी जी के नाम में एक जादू है, ये तक लिख, लिख दिया गया।
जी। जी जी।
तो कोई फर्क ही नहीं रह गया एक ट्रोल और एक पत्रकार के बीच।
और देखिए सबसे मजेदार बात है कि जो सबसे बड़ी खबर रही G20 में, क्योंकि हम तमाम लोग ऐसे इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस को कवर करते रहे हैं जहां पर कनाडा अपना विरोध शी जिनपिंग से दर्ज कराता है ऑफिशियली।
हम्म ये भारत भी कह सकता था, ये मोदी जी भी कह सकते थे।
वह वीडियो ये भारत भी कर सकता था, आपकी इतनी जमीन पर सारा मामला चल रहा है, एक इंसिडेंट बताइए जहां पर ये बात उन्होंने उठाई हो।
हाँ। हाँ।
लेकिन यहां पर आप देखिए कि ये वाला जो वीडियो है जो कि भारतीय मीडिया को कम से कम रिपोर्टिंग के लिहाज से दिखाना चाहिए था, वो गायब है सीन से, वो आपको नहीं दिखाई देता।
हाँ। हम्म।
वहां पे वो सीधे सीधे बॉडी लैंग्वेज देखिए देख रहे हैं, और यहां पर जो तमाम चैनल्स दिखा रहे हैं वो बताने के लिए उनको सुपारी जैसे कहते हैं ना, सुपारी किलर्स हैं, वैसे सुपारी किलर्स तो नहीं कहेंगे, सुपारी प्रमोटर्स जो हैं जिन्होंने ले रखी है इमेज बढ़ाने की।
ठीक है। ठीक है। हाँ। हाँ। आखिरी टिप्पणी 20 सेकंड की, आखिरी टिप्पणी।
देखिए देखिए अभिसार, मैं समझता हूं कि अगर आठ साल में भारत की अंतर्राष्ट्रीय हैसियत सचमुच बहुत बढ़ गई तो भारत को वीटो पावर के साथ अभी यूएन में होना चाहिए था, वीटो पावर के साथ।
हम्म
लेकिन हमने तो अभी तक ऐसा कुछ नहीं हासिल किया है।
हम्म चलिए ठीक है।
तो इसलिए ये कहना कि मोदी जी ने भारत को महाशक्ति बना दिया, ये हास्यास्पद है।
मगर आप और हम यहां पर यह बहस करते रह जाएंगे। प्रचार तंत्र इतना मजबूत है कि जितनी भी सच्चाई इस मंच पर कह दी जाए उसका कोई असर जो है, जो लोग ब्रेन वॉश्ड हो गए उस पर असर कभी नहीं पड़ने वाला है। इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए इजाजत। नमस्कार।